किसी सियासी लीटर, फिल्मी सितारे या किसी सेलेब्रेटी को चाहना या पसंद करना और उसे फॉलो करना आम बात है और ये कोई गलत भी नहीं है लेकिन इसकी हदें पार करना मुनासिब नहीं है अब सुबह से सोशियल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसे लेकर काफी हंगामा इस वक्त बरपा है तस्वीर में काबे के सामने एक शक्स कॉंग्रेस के केपी सी सी वरकिंग प्रेसिडेंट सतीष जयरकेवडी का पोर्टर लेख खड़ा है जिसमें तस्वीर के साथ ये लिखा गया है कि करनाटक के अगले सीम सतीष जयरकेवडी बनेगी अब ये तस्वीर सची है या एडिटेड है इस पर भी इस वक्त बहस जारी है लेकिन जहां तक हमने मौइना किया है उसके मताबिक तस्वीर एडिटेड है यानि एडिट की गई है लेकिन सवाल ये है कि आखिर ऐसी तस्वीर क्यों और किसने बनाई क्योंकि किसी की चाहत के नाम पर काबे की बेहुमती का भी खयाल नहीं रखा जाना अफसोस नाक है किसी भी किसन की तस्वीर हरम शरीफ के साथ एडिट करना कहां तक दुरूस है आप किसी को सियम बनाना चाहते हैं तो जरूर बनाएं उसके लिए दुआ भी मांगे लेकिन इस तरह की हरकते ना मुनासिम हैं ये मुसल्मानों के जजबात को मजरू करने वाली हरकत है और अफसोस के इसे हमारे नوجवान बेसाफता मुखतलिफ गुरूप्स में शेयर किये जा रहे हैं इस मामले को लेकर उल्मा कराम ने अपने ख्यालात का इज़हर किया है और इसकी मजब्मत की है जो सवाल किये हैं अबलन तो इसी फोटो या तस्वीर को खाना एकाबा के सामने रखकर तैयार करना और फिर उसको वाइरल करना तो इस स्लसले में इसलामी नक्ते नजर हम सब मुसल्मानों को मालूम है कि काबा का तकदुस काबा की अज़म है यकीना इन छोटे मोटे सियासी अगराज से बहुत बलंदो बाला है और कतान किसी मुसल्मान कोई इस बात की अज़ाज़त नहीं होगी कि अपने सियासी या दुन्यावी मकासिद के खातिर खाना एकाबा को या खाना एकाबा के तकदुस को उसके लिए इस्तिमाल करें और जहां तक इस तरह की चीज़ों को वाइरल करना एक आम बीमारी और उबा है हाला के अल्ला के पेगंबर अलिह स्लाम ने फर्माया कि इनसान के जूटे होने के लिए तना ही काफी है कि जो कुछ उसने उस दोसरों के सामने वेयान कर दे तो इन वाइरल करने वाले या फैलाने वाले लोगों को भी सोचना चाहिए कि काबह का तकद्ध्स यकीना ऐसी तस्वीर के बनाफी है और हमेरे लिए गतान ये जाइज और रवाद नहीं है कि अपने सियासी मकस्द के खादिर इन इस तरह की हरकतों को अंजाम दें जो हमारी अजमत काबा और तकदुस काबा के खिलाफ है बैरहाल काबा मुकद्दसा को ऐसे चोटे मोटे सियासी अग्रास जो मकासिद से उपर ही रहना चाहिए और उपर ही रखना चाहिए यही हमारा इमानी तकदुसा है इस वक्त सोशल वेडिया पर जो तस्वीर वाइरल की गई है पहली बात ये है कि ये असली तस्वीर नहीं है ये एडिटेड है जो इसको एडिट किया गया है दूसरी बात है कि अगर इसको एक मसल्मान ने इडिट किया हो तो सबसे बरी बात है जिसको इतना भी पता न bipolar ऐसकी अजमत किया है ह। उसका मकाम किया है कि खुदा के घर में जो जाकर अबादत की जाती है वो घुदा को राज़ी करने के लिए की जाती है لیکن अगर ये काम किसी मसल्मानने किया है तो ये उस मसल्मान को तवबा भी करना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि मैंने बहुत बड़ा गुना का काम काम किया है क्योंकि खुदा के घर के साथ किसी की तस्वीर जोड़ी गई और साथ में उसके लिए उसके हकानियत की गोया दलील पेश की जा रही है ये इसलाम हमें नहीं सिखाता है इसलाम खुदा के घर जाएं हम या रसूल अल्लाह के रोजे पर जाएं अल्लाह रसूल को राजी करने के लिए हमें काम करना है तो ये बड़ी दुक की बात है हम खुशुसन नौजवानों से भी अपील करते हैं कि इस तरह के लोग अगर कहीं मिलें तो इनके खिलाफ ये फायर होना चाहिए और आवाज उठनी चाहिए कि खुदा के घर का इस्तेमाल चाहे वो तस्वीर की शकल में क्यों नहो वो गलत है अगर आज यहां इस तरीके से काम किया जा रहा है जो बनावटी तस्वीर बनाए जा रही है हो सकता है हमारे सियासदान किसी को बैतल्ला भेज भी दे ये भी कोई बड़ी बात नहीं हमारे लीडरान के लिए कि एक दो लाक रुपे खर्च कर दें और जाकर वहां तस्वीर बनाएं और वैरल कर दें तो मुसल्मानों को समझने की जरूरत है कि इसके जरीए हम खुदा के घर का तकद्द्स वामाल कर रहे हैं और खुदा के घर की हुरमत और अजमत का हमें ख्याल लें हमें तुबा की जरूरत है अल्लाँ की तर मुत्वज़ होने की जरूरत है हम अच्छे काम करें अच्छे लीडरों को आँगे लाएं और अच्छे लोगों को परमोट करें यह हमारी जन्मेदारी है मगर उसका खुदा के घर का इस्तेमाल करना बड़ी दुक की बाद भी है और अफसोस की भी है और मजमत की काबिल भी है और इस पर आवाज उठाने की भी जरूरत है वही कार्पोरेटर अजीन पटवेगर ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा के तस्वीर और सती जरके वली का कोई तालुक नहीं है यह किसकी तरफ से वाइरल की गई है उसके लिए वही जुम्मैदार है कि तस्वीर वायरल हुई है काबा के सामने कोई शक्स एक तस्वीर लेके घड़ा है कि next cm सती जर्कियूड के नाम से तो इस तरह से काबा के सामने एक तस्वीर को वायरल करना का तक भले वह एडिटेड है इस पर आप क्या करें दिखिए यह जो भी किया है उसे पूछना चाहिए और यह जो शती जर्पिड साब को इसे कुछ भी संबन नहीं है जिसने भी किया है उसके इनपर ही करके कौन क्या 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 है वो पूछना चाहिए उसे कोई भी जो है एहीं भी जा करके एजोशन मेड़ा पर करते रहता है मंगर मैं समाजता हूँ कि इस तरह के एडिटेट फुटो दालना ठीक नहीं मुसल्मानों के जजबात काबाग शरीप के साथ जुड़े वे रहते हैं आस्ता का मामिला है तो जगह पर करना कहां तक मुनासिब है सई दिखिए जूस ने भी किया है उसे पुछना चाहिए आप मुझे पूछेंगे वह कौन है मैं जानता भी नहीं हूँ उसे पुछना चाहिए वही समाजी खिद्मतगार फजल खान पतान ने कहा कि इस तरह की तस्वीर वाइरल करने वाले पर सफ्त करवाई होनी चाहिए आग जिस तरह से एक तस्वीर वाइरल की गई है काबे शरीफ के सामने खड़े होकर एक शक्स ने जो है तस्वीर वाइरल की है सोचल मीडिया पर सुबह से तस्वीर वाइरल हो रही है इसको लेकर काफी हंगामा चला है तो आप इस मामले को लेकर क्या कहना चाहते हैं आज जो सुभोशी जो तश्वीर वाइरल हो रही है सतीस चारकेवरी सहाब की जो काबत उल्ला के अंदर एक शक्स लेकर ढहरा है वो सकता है वो आइडिट भी हुई होगी मगर जो है हम सतीस चारकेवरी सहाब को जो है एक अच्छा मज़ा हुआ लीडर समझते हैं और अपने सियासी पॉलिटिकल केरियर में बहुत अच्छा गिरिप रखते हैं और हम भी चाहते हैं कि हमारी डिस्टिक बेलगाम डिस्टिक का जो है एक लीडर सियम बने और हम भी उनके लिए इंशाल्ला दुआ करेंगे मगर यह जो हरकत हुई है यह बहुत नाकाबिले बरदास्त के जो है यह हरकत हुई है जिसने भी किया है यह हो सकता जरकी ओडिस आपको इसका नौलेज नहीं रहेंगा अंदाजा मालूमात नहीं रहेंगी मगर जिसने भी किया है उससे जो है सारे उल्मा कराम में एक खलबनी मची हुई है कि इस तरह से काबे की हुर्मती करके जो है इतना भी लोग दिवानों के जैसा चाहने वाले लोग हैं मुलके तो एक सियास दिए एक मुवथ अपनी जगा काबातुल्लत जो है जिसे अल्ला का घर कहते हैं जिसके सामने सारी दुनिया जुकते है उस जगे तस्वीर लगा कर जो है इस तरह सी मुवथ जाहिर करना भी गलत है तो इसके लिए महीं जो चाहरा हूँ और मेरे साथ जो है सारी कमीडिया हैं बिल्गाम की और जो है सारे उल्माई कराम भी जो है किस वक्त यही कह रहे हैं कि जो भी किया है उसके अपर जो है कानूनी कारवाई होना चाहिए साइबर क्रेम में उस पर कंप्रेंट करना चाहिए यह जो है अगर करेंगे तो आने व किसी कि चाहत में हदें पार करना मुनासिब नहीं है और इस तरह जूटी तस्वीरें वाइरल कर मजहभी जजबात को मजरूग करना अफसोस नाक है। किसी के चाहत के नाम पर अगर मुसम्मान खुद कावे की बेहुरूमतिक करने पर उतर आये तो इससे बड़ी अफसोस की बात और क्या हो सकती है। वैसे भी सियासत के नाम पर अक्सर गिरी भी हरकतें देखी जा रही हैं। लेकिन आज की इस हरकत ने तो मानों इंतहा करती है। आज की खास रिपोर्ट में इतना ही देखते रहें। एस इंडिया। इंडिया।